Evaluate sine square 63 degree plus sine square 27 degree by cos square 17 degree plus cos square 73 degree, ठीक है। सो इसको हम लोग को इवेलुएट करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले इसको जो साइन स्क्वायर 63 डिग्री है इसको हम लोग कॉस के टर्म पे लिख देंगे, ठीक है। और ये जो कॉस स्क्वायर 17 डिग्री है इसको हम लोग साइन के टर्म पे लिखेंगे, ठीक है। तो पहले हम लोग साइन को चेंज करते हैं। तो साइन थीटा इक्वल टू क्या होता है, कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा होता है, करेक्ट, ओके। तो यहाँ कितना दिया है, साइन स्क्वायर 63 डिग्री, तो ये क्या हो जाएगा, cos square 90 degree minus 63 degree हो जाएगा, ओके। तो इसको माइनस करने से कितना आएगा, 27 डिग्री आएगा, करेक्ट। तो कॉस स्क्वायर 27 डिग्री आ गया, ठीक है। तो साइन टू कॉस में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। अब हम लोग आगे चलते हैं। अब हम लोग इस कॉस को साइन में कन्वर्ट करना है। तो cos theta equal to sine 90 degree minus theta होगा, करेक्ट। सो यहाँ कितना दिया है, कॉस स्क्वायर 17 डिग्री दिया है, तो क्या हो जाएगा, sine square 90 degree minus 17 degree होगा। तो इसको माइनस करने से कितना आएगा, 73 डिग्री आएगा, करेक्ट। तो इतना आ गया, देख लो कॉस टू साइन में कन्वर्ट हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, जितना आया उसको हम लोग बैठा देंगे। तो इसके जगह में हम लोग कॉस को बैठाएंगे और कॉस के जगह में हम लोग साइन को बैठाएंगे, करेक्ट। तो ये रहा, देख लो कॉस स्क्वायर 27 डिग्री, ठीक है। यहाँ पहले साइन था और यहाँ पहले कॉस था, तो sine square 73 degree, okay. अब देखना यहाँ ये जो डिग्री है ये सेम है, 27 डिग्री 27 डिग्री, तो ये क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा, सॉरी ये 1 हो जाएगा क्योंकि ये कॉस स्क्वायर 27 डिग्री है प्लस साइन स्क्वायर 27 डिग्री है। तो इस फॉर्म में ये आ रहा है, इस आइडेंटिटी के फॉर्म में sine square theta plus cos square theta equal to 1 होता है, तो ये 1 हो जाएगा, तो ये भी 1 हो जाएगा, करेक्ट। तो 1 बाई 1 तो 1, ठीक है।